आज आपके लिए लाए हैं एक नया टॉपिक जिसका नाम है, क्या है corona और covid19 में अंतर। तो सबसे पहले हम corona का बात करते हैं। Corona, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि corona एक वायरस का नाम है। वायरस केवल न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन से मिलकर बना होता है। वायरस शरीर में मौजूद मशीनरी का उपयोग करके अपना संख्या को बढ़ाता है। वायरस वातावरण में निर्जीव के समान रहता है। वायरस दोनों तरह से रहता है, निर्जीव एवं सजीव। वायरस शरीर के बाहर निर्जीव की तरह एवं अंदर सजीव की तरह रहता है। शरीर के अंदर सजीव की तरह रहता है। covid19 covid19 एक वायरस है जो कि corona का ही एक स्ट्रेन है। covid19 निर्जीव एवं सजीव के बीच का होता है। इसका मतलब ये हुआ कि ये निर्जीव की तरह भी रहता है एवं सजीव की तरह भी रहता है। covid19 वायरस शरीर के बाहर निर्जीव के अंदर सजीव की तरह रहता है। covid19 का नाम corona इसलिए दिया गया क्योंकि इसका पहला केस चीन के वुहान शहर में मिला था एवं को सी ओ का मतलब corona होता है, वी आई का मतलब वायरस होता है, डी का मतलब दिसंबर होता है। इसी मंथ में पहला केस मिला था corona का। दो हज़ार उन्नीस, उन्नीस का मतलब वर्ष 2019 होता है। वायरस पर एंटीबायोटिक काम नहीं करता है। वायरस के संक्रमण से शरीर वायरस के लिए एंटीबॉडी बनाता है और वह एंटीबॉडी वायरस को मारता है। एंटीबॉडी बनाना शरीर में इम्यूनिटी पे निर्भर करता है। इम्यूनिटी का मतलब हो गया शरीर में मौजूद रोग प्रतिरोधक क्षमता। इस वायरस का पहला संक्रमण दिसंबर 2019 में मिला था। तो दोस्तों ये था कुछ corona से रिलेटेड जानकारी। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।